गुड इवनिंग बच्चों, आज हम लोग करेंगे एक्सरसाइज जिसमें सिंगल करेक्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन कहता है the sum and difference of two vectors, perpendicular vectors of equal length are. तो चार ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन है perpendicular to each other and equal length, दूसरा आंसर है perpendicular to each other and different length, of equal length have an obtuse angle between them, of equal length and have an acute angle between them. तो चार ऑप्शन में एक आंसर सही है। तो आज हम लोग चार क्वेश्चंस करेंगे इसके। तो दूसरा क्वेश्चन है the minimum number of vectors having different planes. तो पहले सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं बच्चों। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि दो वेक्टर्स हैं, मान लें एक वेक्टर ए है और दूसरा वेक्टर बी है। तो अगर हम इसका सम फाइंड करें तो सम कैसे फाइंड करते हैं, क्योंकि दोनों परपेंडिकुलर वेक्टर हैं तो इसका सम जो है इनके बीच में आएगा। इसको हम बोलेंगे ए प्लस बी, ये हम सब जानते हैं। इसी तरह अगर इसका डिफरेंस करें तो डिफरेंस के लिए क्या होगा, देखिए दोनों इक्वल लेंथ के हैं, ए और बी दोनों इक्वल लेंथ के हैं, तो इसका जो मैग्नीट्यूड आएगा, रिजल्टेंट आएगा, वो इन दोनों के बीच यानी 45 डिग्री पे आएगा, क्योंकि दोनों 90 डिग्री पर हैं। अगर इनका हम डिफरेंस निकालें तो डिफरेंस क्या कर सकते हैं, बी का माइनस कर दें तो ये डिफरेंस हो जाएगा, यानी कि सॉरी ये इसका नेगेटिव डायरेक्शन में आ जाएगा। तो और नेगेटिव डायरेक्शन में आएगा तो ये हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, ए माइनस बी, यानी ये इसका डिफरेंस हो गया। अब आंसर हमको देना था कि दोनों जो वेक्टर आए हैं, रिजल्ट आया है, ये आपस में कैसे हैं। तो पहले बात तो दोनों सेम लेंथ के होंगे, क्योंकि यहाँ भी सेम लेंथ है, यहाँ भी हमने सेम लेंथ ही ड्रॉ किया है, और ये भी 45 डिग्री पे आएगा, तो और दोनों मिलकर के क्या एंगल बनाएंगे, ऑब्वियस सी बात है 90 डिग्री, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। और फर्स्ट ऑप्शन ये कहता है कि दोनों वेक्टर जो है इक्वल लेंथ के होंगे, ये वाला वेक्टर और ये वाला वेक्टर, और दोनों परपेंडिकुलर होंगे, यानी कि दोनों के बीच का 90 डिग्री बनेगा। अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू की, जिसमें क्वेश्चन नंबर टू में कहा है, मैं आपको दिखा देता हूं क्वेश्चन नंबर टू कि the minimum number of vectors having different planes which can be added to give zero resultant, यानी कि कितने वेक्टर्स का जो डिफरेंट प्लेन में हो सम जीरो होगा, रिजल्टेंट जीरो होगा। तो देखिए यहाँ ऑप्शन दिया है दो तीन चार पांच। तो देखिए हम लोग कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। मान लें हमारे पास एक वेक्टर ए है, ठीक है, और दूसरा वेक्टर बी है। ये एक्स प्लेन में है, ये वाई प्लेन में, दोनों डिफरेंट प्लेन में है, तो ए वेक्टर और बी वेक्टर। बच्चों इसका जो रिजल्टेंट होगा वो एक्स वाई प्लेन पर होगा, एक्स वाई प्लेन पर होगा। तो एक मान लीजिए इसका रिजल्टेंट आया आर। अब अगर इसके रिजल्टेंट को हमें जीरो करना है तो ठीक इसके अपोजिट डायरेक्शन में हमें ड्रॉ करना पड़ेगा माइनस are. उतनी ही लेंथ का, उतने ही मैग्नीट्यूड का हमको अपोजिट डायरेक्शन में रिजल्टेंट लाना होगा, जिसकी वजह से दोनों का सम जो है आर और माइनस are की क्या हो जाए, जीरो हो जाए। यही वो कह रहा है, यही क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए। तो अब देखिए वो कहता है कितने मिनिमम नंबर ऑफ वेक्टर्स होने चाहिए, तो एक, दो, तीन और चार। तो इसका ऑप्शन जो है चार होगा और इसका थर्ड ऑप्शन सही है फोर। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को परफॉर्म कर लेंगे। अब क्वेश्चन नंबर थ्री की बात कर लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर थ्री में एक फिगर दिया हुआ है, मैं फिगर बना देता हूं। फिगर कुछ इस तरह का है, देखिए ऐसे दिया गया है, ये और ये दिया गया है, यहां पर ऐसे डायरेक्शन दिया गया है, दिया गया है, ये बी वेक्टर है, ये ए वेक्टर है, और यहां से कुछ इस तरह का है सी वेक्टर, और ये वेक्टर हमारा इस तरह दिया है डी वेक्टर। तो सारे वेक्टर्स हमको दे रखे हैं क्वेश्चन में। हमको पहला ऑप्शन पूछता है कि करेक्ट रिलेशन क्या होगा। देखिए ए प्लस बी और plus E is equal to zero, तो क्या ये ऑप्शन सही है? तो देखिए ए वेक्टर इस तरफ है, बी वेक्टर इस तरफ है और ई वेक्टर इस तरफ है, यानी तीनों का सम जीरो है। ये देखिए ट्रायंगल ला है, ट्रायंगल ला कहता है ए बी और सी, अगर इस तरह का कुछ बन रहा है हमारे पास आकृति या डिजाइन या ट्रायंगल, तो उसका सम जीरो होता है, A plus B plus C equal to zero होता है। तो ये चीज ट्रायंगल ला को रिप्रेजेंट करती है। तो यहीं यहां पर देखिए ट्रायंगल ला लग रहा है, ए वेक्टर इस डायरेक्शन में, बी इस डायरेक्शन में और सी, तो ये क्या बना रहे हैं, साइक्लिक बना रहे हैं, ये ई वेक्टर है, तो ये वाला ऑप्शन करेक्ट है। फिर दूसरा ऑप्शन कह, क्या कहता है, दूसरा ऑप्शन कहता है कि C minus D is equal to A minus A sorry. तो इसको हम समझने के लिए क्या कर लेते हैं, C प्लस ए लिख लेते हैं इज इक्वल टू डी लिख लेते हैं। अब देखिए C प्लस ए का रिजल्टेंट क्या डी है, तो देखिए C हमारा ये है और A हमारा ये है, यानी A plus C is equal to D, ये आपने पढ़ा है। जैसे A B, ये तो मैं एग्जांपल दे रहा हूं, ए बी और इसको ये C कह सकते हैं, तो ए बी का रिजल्टेंट C हो गया। ये दोनों का रिजल्टेंट हमको फाइंड करना है। जैसे आपने लिखा था ए बी, जैसे आप कहें, कहीं लिखते हैं ए लिखते हैं ना, ए वेक्टर बनाते हैं, फिर बी वेक्टर बनाते हैं, तो सी इनका रिजल्टेंट होना चाहिए, तो इसका टेल होगा और इसका हेड होगा, तो ये सी हो जाता है। यही बात यहाँ हमने बताई, समझाई आपको। तो वेक्टर का रूल है ए बी मिलकर के रिजल्टेंट सी दिया इसने, तो यहाँ लिख सकते हैं सी प्लस ए, तो सी ए प्लस सी और ये डी के बराबर है, तो ये भी करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास। थर्ड ऑप्शन क्या कहता है? थर्ड ऑप्शन कहता है B plus E minus C is equal to D, minus D, sorry ये माइनस डी है, ठीक है, ये माइनस डी है। तो क्या हम माइनस वाले को उधर ले आए तो हमें आसानी रहेगी समझने में, प्लस डी ले लें और सी को उधर कर दें। तो देखो बी ई और डी इन सब का सम क्या रिजल्टेंट सी के बराबर है? तो देखिए बी हमारा क्या है, बी हमारा ये है, करेक्ट है। ई हमारा क्या है, ई हमारा ये है, ये भी करेक्ट है, इसके हेड से जुड़ रहा है। और डी देखिए, डी इसके हेड से जुड़ रहा है। तो इन तीनों का रिजल्टेंट क्या होगा, स्टार्टिंग का टेल और फाइनल का हेड जोड़ दिया हमने, सी के बराबर आ गया, तो ये भी एक करेक्ट फॉर्मूला है। चौथा option all of the above है, तो ये चौथा ऑप्शन हमारा ऑल ऑफ the above सही होगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में हमको कुछ डिफरेंट दिए गए हैं सेट, और उसमें कहता है कि कौन सा सेट फोर्सेस का जीरो नहीं हो सकता। तो पहला देखिए आंसर दिया है टेन, टेन और टेन। दूसरा ऑप्शन दिया है हमको टेन, टेन और ट्वेंटी। तीसरा ऑप्शन हमारे पास है टेन, ट्वेंटी और ट्वेंटी। चौथा ऑप्शन हमारे पास है टेन, ट्वेंटी और फोर्टी। देखिए पहले इसके लिए ट्रायंगल लॉ समझिए। कभी भी दो वेक्टर्स ए और बी हैं अगर और उनका रिजल्टेंट सी है, तो किन्हीं भी दो वेक्टर्स का जो सम होता है, जो सम होता है वो सी के बराबर होना चाहिए या बड़ा होना चाहिए, छोटा नहीं होना चाहिए, तभी ट्रायंगल लॉ को ये प्रूफ करेगा। यानी किन्हीं दो वेक्टर्स का सम या तो तीसरे के बराबर हो या ज्यादा हो, तभी ये ट्रायंगल फॉर्म करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। तो पहला देखिए ऑप्शन टेन टेन जुड़ गया, बीस हुआ, टेन के से बड़ा हो गया, थर्ड वाले से बड़ा हो गया, तो यहीं पर हमारी जो कंडीशन है वो अप्लाई हो गई, यानी कि ये ट्रायंगल लॉ फॉलो करेगा, ओके है। अब दूसरे की बात कर लेते हैं। देखिए बीस और बीस चालीस, तो दस से बड़ा हो गया, तो ये भी ट्रायंगल लॉ को फॉलो करेगा। किन्हीं भी दो, इसी में ही हम दो सेट तीन सेट बना सकते हैं, एक ये कॉम्बिनेशन बना सकते हैं, एक ये कॉम्बिनेशन बना सकते हैं और एक ये बना सकते हैं। तो कोई एक सही हो जाए तो हमारा सही हो जाएगा। अब इसकी बात करते हैं, ट्वेंटी और टेन जुड़ गया, तीस आया तो दस के से बड़ा हो गया, तो ये भी करेक्ट है, ये भी ट्रायंगल लॉ को फॉलो करेगा।
लेकिन यहाँ देखिए 40 और 20 तो 60 हो रहा है, लेकिन 10 और 20 हमारा फॉर्म नहीं हो रहा है। 10 और 20 हमारा फॉर्म नहीं हो रहा है। तो 10 और 20 अगर जुड़ेंगे तो 30 आएगा, और 30 जो है छोटा है 40 से, थर्ड वाले से छोटा हो गया, तो ये ट्रायंगल लॉ को फॉलो नहीं करेगा। अब जैसे हमने यहाँ पर कॉम्बिनेशन लिया था 20 और 20 40, अब आप ये भी दे सकते हैं 10 और 20 30, देखिए 20 से बड़ा है, तो ये हर, हर कंडीशन पे ये फॉलो करे, करना चाहिए। अगर हर कंडीशन पे फॉलो नहीं कर रहा है तो यहाँ बात गलत हो जाएगी, नहीं ट्रायंगल लॉ को फॉलो नहीं करेगा। तो इस तरह से ये जो चौथा है वो it can not follow the triangle law. हम इसका फिगर भी दिखा देते हैं, मतलब ये क्वेश्चन भी दिखा देते हैं बच्चों आपको। ये क्वेश्चन था हमारे पास, out of following set the resultant of can not be zero. तो ये जो है हमारा फोर्थ, एक्चुअली ये हमारा फिफ्थ था क्वेश्चन, और फोर्थ हम, अ, जो हमने नंबरिंग गलत कर दी। थर्ड वाला जो इसमें क्वेश्चन दिया है वो हम अब लगाने जा रहे हैं फिफ्थ के फॉर्म में, वो हमने गलत कर दिया नंबरिंग में। तो थर्ड वाला क्वेश्चन क्या कहता है, a vector perpendicular to this is, यानी ये आई जे के जो हमें दिया है उसके परपेंडिकुलर कौन सा वेक्टर होगा जिसमें गिवन चार आंसर्स हैं। तो देखिए समझिए, ये ओरल ही क्वेश्चन है, लेकिन मैं इसको कर देता हूं, इसको फाइव नंबर डाल करके देखें। हमें गिवन जो क्वेश्चन है वो है I plus J plus K, कहता है इसके परपेंडिकुलर कौन होगा। तो पहला देखिए आंसर हमारा ये है, तो इसके परपेंडिकुलर तो ये हो नहीं सकता। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं परपेंडिकुलर कंडीशन होती है A dot B equal to zero. तो देखिए यहाँ से आई से आई मिला, वन आएगा, माइनस वन से यहाँ प्लस वन होगा, माइनस वन आएगा, वन वन जुड़ करके वन, तो ये क्या जीरो होगा? नहीं जीरो होगा, तो ये आंसर गलत हो गया। सेकेंड आंसर दिया है हमें आई माइनस जे और माइनस के, ठीक है। तो देखिए ये भी आई से आई बनेगा तो वन आएगा, माइनस वन से प्लस वन होगा तो माइनस वन आएगा, और यहाँ माइनस वन आएगा, तो क्या ये जीरो है? नहीं, जीरो नहीं है, तो यहाँ पर बात गलत हो गई, ठीक है, यहाँ बात गलत हो गई। और थर्ड ऑप्शन क्या हमें दिया गया है? थर्ड ऑप्शन दिया गया है माइनस आई माइनस जे और माइनस के। तो इसको देखते हैं, इससे माइनस वन आएगा, यहाँ भी माइनस वन आएगा और यहाँ भी माइनस वन आएगा, तो ये क्या हो गया? माइनस थ्री, ये जीरो नहीं है, तो ये भी परपेंडिकुलर नहीं आएगा। अब चौथा ऑप्शन बचा आपके पास, वो क्या है? Three I cap plus two J cap और माइनस फाइव के कैप। तो यहाँ से देखते हैं, थ्री का वन से होगा मल्टीप्लाई तो थ्री हो जाएगा, प्लस टू का प्लस वन से होगा तो प्लस टू हो जाएगा, और माइनस फाइव का वन से होगा तो ये माइनस फाइव होगा। क्या ये जीरो है? तो आंसर है बिल्कुल जीरो है। तो जब ये जीरो, इसका मतलब यही वेक्टर जो है, ये वाला वेक्टर इसके परपेंडिकुलर होगा, तो ये ऑप्शन हमारा सही है। तो गुड बाय बच्चों, और नेक्स्ट उसमें जो है मैं और चार पांच क्वेश्चन लाऊंगा तो आप लोग उसको देखेंगे।